देखिए, आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्या KVS का इंटरव्यू स्टेट में होगा या बाहर होगा, KVS का कल्चर क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट है KVS का कल्चर, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Normalization की प्रक्रिया होगी या नहीं होगी, या किस तरीके से होगी अगर होगी तो, या आंसर की और इंटरव्यू की कॉल में कितनी देरी होती है, कितना विलंब होता है, गैप कितना होता है। इसके साथ साथ यदि क्वेश्चंस गलत है, यदि जो अभी तुम्हारा एग्जाम हुआ था और उसमें बहुत सारे आंसर कीज में देखा क्वेश्चंस ही गलत है, ठीक है, आंसर्स तो गलत है ही है लेकिन क्वेश्चंस भी गलत है, तो जो फाइनल आंसर की बनती है उसमें क्या उन क्वेश्चंस के सीधा सीधा नंबर बढ़ जाएंगे कि नहीं बढ़ेंगे, तो इन सभी बातों के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्या स्टेट में यानी कि आपका रेजिडेंशियल स्टेट जहाँ पर आप रहते हैं वहाँ पर इंटरव्यू कंडक्ट होगा या फिर बाहर होगा। देखिए, जितने भी अभी तक एक्सपीरियंसेस रहे हैं या मेरा भी एक्सपीरियंस रहा है, तो मैं आप सभी को कह दूं कि कभी भी, यानी कि मेरे दूसरे एग्जाम्स के एक्सपीरियंस भी रहे हैं, तो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि आपको रेजिडेंशियल स्टेट में ही आपका सेंटर पड़ जाए। तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यानी कि एक अभी केस आया भी था कि कैलकाटा रेजिडेंशियल प्लेस था उनका, और उनका जो इंटरव्यू हुआ था वो जेएनयू में हुआ था, जो कि दिल्ली में है। समझ में आ रही है? तो ज़रूरी नहीं है कि आपका जो है वो रेजिडेंशियल प्लेस में हो। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि आपका, आप मतलब इस बात को सोच के जाइएगा कि कहीं पर भी आपका इंटरव्यू हो सकता है, आ, कोई भी प्लेस हो सकता है, कोई भी लोकेशन हो सकती है, तो प्लेस डजेंट मैटर है। एक बार ज़रूर एक्सपीरियंस करके आए, इंटरव्यू को ज़रूर एक्सपीरियंस करें, वो माहौल जाने, आपके दिमाग में बहुत सारे कौशलों का निर्माण होगा, ठीक है। इस बात को ध्यान ध्यान में रखिएगा, being a teacher you are explorer too, तो जितना एक्सप्लोर करें उतना अच्छा है, तो जाइएगा ज़रूर, ठीक। बात बाकी बात बाद में है, बहुत सारे बच्चे इसलिए जाते भी नहीं हैं, गृहिणी तो मोस्टली। फिर बात आती है इंपॉर्टेंट, क्या KVS का कल्चर क्या होता है and what is KVS culture. तो इधर देखिएगा KVS कल्चर क्या है। KVS कल्चर का मतलब वो संस्कृति जो केवी अपना, अपनाते हैं, मतलब जितने भी केवियंस हैं वो अपनाते हैं, इन सारी चीज़ों को वो जीते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम क्या क्या होता है, इसके अंदर कौन कौन सी गतिविधियाँ होती है, किस तरीके से टीचर्स की मीटिंग होती है, इंस्पेक्शंस क्या क्या होते हैं, इसमें लोग क्या सीखते हैं। तो यदि आपके आपके दिमाग में जानकारी हो पहले से उपलब्ध कि आपको पता चल जाए कि KVS का माहौल क्या है, तो इंटरव्यूअर के सामने जब आप अपनी बात को बोलते हैं तो एक अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। फिर इसके अलावा एक चीज़, एक प्रोग्राम और है बैक टू दी बेसिक्स। मतलब यहाँ से ये लोग ये डिमांड करते हैं कि आपके अंदर मोस्टली ऐसा होता है कि कंटेंट नॉलेज तो बहुत है, लेकिन बेसिक्स यानी कि जब आप बच्चे के अनुसार उसे पढ़ाते हैं तो किस तरीके से आप मोल्ड कर पाते हैं, तो कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिसमें बैक टू बेसिक्स में करवाई जाती है और वर्कशॉप्स है जो अभी तक कंडक्ट की गई है। तो यदि आपको पता हो इसके बारे में भी तो एक बहुत बढ़िया इम्पैक्ट पड़ेगा, छा जाओगे आप।
इसके अलावा शाला दर्पण एक प्रोग्राम है, आप सभी ने सुना भी होगा, एनसीईआरटी कंडक्ट करती है, जो केवी वाले मतलब KVS जितने भी एसोसिएटेड है, मतलब एनसीईआरटी KVS दोनों एसोसिएटेड है इस प्रोग्राम में। तो शाला दर्पण में क्या-क्या भूमिकाएं होती हैं इसके बारे में भी आपको जानना चाहिए। आईसीटी प्रोग्राम्स है कुछ जो KVS और एनसीईआरटी दोनों एसोसिएटेड है जिसमें भी, और इसमें क्या-क्या होता है, किस तरीके से टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया जाता है, आईसीटी बेस्ड लर्निंग, और कौन-कौन से प्रोग्राम्स राइट now कौन-कौन से प्रोग्राम जो है वो KVS कंडक्ट करवा रही है आईसीटी के अंदर। इसके अलावा आपने सुना होगा KVS फंडे मनाया जाता है, उसमें क्या होता है, यदि मान लो इंटरव्यू पूछ ले कि KVS का फंडे होता है तो आपको पता है, तो आप कह दोगे सीधा नहीं मुझे नहीं पता है। आप आए हो KVS का इंटरव्यू देने, आपको KVS की बातें ही नहीं पता है, KVS के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, तो संपूर्ण जानकारी आपको पता होनी चाहिए। उसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाने वाली हूँ, जल्दी आपके पास आएगी। इन सब इन सभी में क्या क्या चीज़ें होती है उसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा। एक दूसरा होता है एस बी एस बी, यानी कि ये तो बात सभी ने सुनी होगी, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, KVS में बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब सबसे ज़्यादा ये चल रहा है। तो इसके अंदर KVS का या केवी का है ना, मोस्टली केवी निकलता है, केवी का रूप क्या है या केवी का रोल क्या है यहाँ पर। इसके अलावा आपने सुना होगा टॉय पैडागोजी, यदि नहीं सुना है तो सुन लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। टॉय पैडागोजी एक प्रोग्राम है जो केवी चलाती है, जिसमें पपेट्स के बेसिस पर, यानी कि this program is basic basically for the PRT level, तो पपेट्स के बेसिस पर, छोटे छोटे चार्ट्स के बेसिस पर किस तरीके से इंकलकेट या इम्बाइब करवाया जाता है बच्चों के अंदर वो ऑरा, वो कल्चर, जिसमें बैकग्राउंड एक्सपीरियंसेस लिए जाते हैं, चाहे वो क्लोथिंग हो चाहे वो फूड हो, किसी भी अनुसार, ठीक है। तो टॉय बेस्ड पैडागोजी जो है वो यूज़ की जाती है। <coughs> इसके बाद बात आती है आपके दिमाग में कि क्या Normalization होगा, क्या अभी तक KVS के जितने भी एग्जाम्स गए हैं क्या उसमें Normalization हुआ है। तो मैं एक छोटी सी बात बता दूं, KVS के जितने भी अभी तक एग्जाम हुए हैं उसमें Normalization नहीं हुआ है, लेकिन क्या अभी चांसेस है? देखिए जो पहले पेपर होता था वो ऑफलाइन मोड पर होता था, तो जाहिर सी बात है एक या दो दिन में इसका निपटारा हो जाता था, और मोस्टली एक दिन। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी मोड पर ही आपका एग्जाम हुआ है, तो जिस वजह से शिफ्ट्स भी अलग है, डेज भी बहुत सारे हैं, तो चांसेस आर there कि Normalization हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि Normalization नहीं होगा, पिछली बार नहीं हुआ है, Normalization होने की संभावना है। रीज़न क्या है ये, तो आप धैर्य रखिएगा, धैर्य बनाइएगा, आप जल्दबाजी में डिसीजन मत लीजिएगा। और मैं यही कहूँगी आप सभी से कि आप निरंतर इंटरव्यू की तैयारी करते रहिए यदि आपके मार्क्स अच्छे हैं। अब एक क्वेश्चन दिमाग में ये आता है सबसे इम्पोर्टेंट कि आंसर की के बाद क्या इंटरव्यू कॉल, मतलब इंटरव्यू कॉल आएगी तो उसमें कितनी देरी रहती है, उसमें कितना विलंब रहता है, कितने दिनों बाद जब आपका फाइनल आंसर की आती है उसके बाद ही आपके पास इंटरव्यू की कॉल आ जाती है। कॉल मतलब इस तरीके से नहीं, कॉल मतलब लेटर के फॉर्म में है ना, या वेबसाइट पर। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट।
10 से 15 दिन, अगर मैं प्रीवियस पूर्व इतिहास देखूं तो 10 से 15 दिन के भीतर भीतर आपको इंटरव्यू की कॉल आ जाएगी। अब यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, जिसका भी डॉक्यूमेंटेशन में प्रॉब्लम होती है, कोई भी problem, X Y Z problem, problems बहुत सारी होती है, तो जिसका भी प्रॉब्लम होती है डॉक्यूमेंटेशन में, तो यहाँ पर जो भी बच्चे अनुमान लगा के बैठे हैं कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे 110 नंबर है, 100 नंबर है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सेकंड कॉल भी तुरंत आ जाती है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा कि आपको पहले से तैयार रहना है, क्योंकि उस समय पर आपको समय नहीं मिलेगा। तो आप ये मत सोचिए कि मेरा नंबर कम है इसलिए मेरे को कॉल तो आएगी नहीं, या जिस जो भी शॉर्ट लिस्टेड है उन्हीं की कॉल आएगी। सेकंड कॉल भी देखी जाती है, या पिछली बार अगर देखें तो सेकंड कॉल भी आई हुई है, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका, यदि जितने भी क्वेश्चंस गलत है जो एग्जाम के अनुसार है, अब कितने क्वेश्चंस गलत है, जो डेटा आया है उसके अनुसार यदि मैं कहूँ कि मोस्टली मोस्टली मतलब तीन से चार क्वेश्चन जो है, देखिए तीन से चार क्वेश्चन भी नैया डुबा भी सकते हैं और पार भी लगा सकते हैं। तो आ, कुछ क्वेश्चन पेपर्स ऐसे ऐसे थे <coughs> जिसमें तीन से चार क्वेश्चन जो थे वो गलत थे, तो हो सकता है कि उसमें आपके नंबर जो है वो एज इट इज़ बढ़ जाएंगे। तीन से चार क्वेश्चन के आपको वही नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बात कर रही हूँ। तो इसी तरीके से अब जो नेक्स्ट वीडियो बनने वाली है उसमें हम बात करेंगे KVS की संपूर्ण जानकारी क्या-क्या होगी, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्रॉस क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं, इन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। और एक चीज़ मैं कह दूं आपको, मैंने अभी कहा कि चूंकि आपको समय कम मिलेगा, क्यों क्योंकि अगर आपको लग रहा है कि मेरे नंबर कम है तो ध्यान दीजिएगा, चाहे नंबर कम चाहे नंबर ज़्यादा, जिसको एक्सपेक्टेशन है, तो आप बिल्कुल भी समय वेस्ट नहीं करेंगे ये सोचने में कि हम तैयारी ना करें, क्योंकि उस समय पर समय नहीं, तो इसलिए पहले से ही तैयारी करना शुरू कर दें। एक भी समय मतलब एक भी मोमेंट जो है वो वेस्ट ना करिएगा, तो वो बेहतर होगा। तो इसके लिए यदि आपको ज्वाइन करना है, आपने मेरी डेमो क्लासेस भी दे रखी होगी, अगर नहीं देखी तो एक बार देख लीजिएगा, जिसमें हमारी कोशिश यही है कि बच्चों को मॉडलिंग क्लासेस प्रोवाइड की जाए, वो कल्चर क्या कल्चर है, किस तरीके से बातें होती है, सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन कैसे होते हैं जो एकदम से अराइज होते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में अवगत करवाया जाए। तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। पंद्रह मार्च से ये बैच शुरू हो गया है और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जो आ नहीं सकते हैं, तो उनके लिए ऑनलाइन बैच भी है, ऑफलाइन उनके लिए है जो आसपास रहते हैं। और एक बार यदि आप आते हैं, चाहे वो ऑनलाइन वाले हैं, वो कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हैं, तो एक बार एक से दो सेशन, मैं यही कहूँगी आप सभी से, एक से दो सेशन जो है वो ज़रूर आप फेस टू फेस ज्वाइन कीजिए, या अगर आ सकते हैं, संभव है, ताकि आपको पता चले वो ऑरा क्या होता है। इससे आपके स्किल्स का डेवलपमेंट होगा। और यदि नहीं भी आ सकते तो हूबहू मतलब वही सारी चीज़ें जो फेस टू फेस में कंडक्ट हो रही है, जिस तरीके से कन्वर्जेशन या जिस तरीके से सेमिनार्स हो रहे हैं वो सारी चीज़ें आपको अपलोड करवा दी जाएगी, यानी कि वही सारी चीज़ों से आप अवगत हो जाएंगे, इसमें कोई समस्या नहीं है। तो यदि आप चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ऐसी ही छोटी-छोटी वीडियोस के साथ मैं मिलती रहूँगी जिसमें कुछ इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे जो आपके लिए बहुत अहम है। और नेक्स्ट वीडियो में मैंने कह दिया कि हम नेक्स्ट वीडियो करने जा रहे हैं, तो जल्दी मिलेंगे। सभी को नमस्कार एक बार फिर से।